मुठापा के कई कारण है ओवे सीटी की अगर समस्या है आप चायन मैला है या पुरूस है तो आपको लाब मिलेगा आज की वीडियो में हम एक ऐसी आयरवेदिक दिप्ल आउसधी के बारे में बताने वाले हैं जिसके प्रयोग से आपका मुठापा बिल्कुल कम दाएगा मुठापा ही नहीं आपके सरीर में होने वाली और भी बहुत से ऐसे बिमारी है जिसको यह आउसधी बिल्कुल ठिक कर देती है आए जानते हैं कि आप कौन कौन से बिमारीों को ठिक करती है दोस्तो अगर आपको मुठापा की समस्या है जैसे कि आप बहुत जादे मोटे हो गए है आपकी पेट तूंद बहुत जादे लटक गई है नीचे की तरफ बहुत जादे आगे निकल गई है आपके कमर बिल्कुल चोड़े हो गई है कमरा हो गया है कमर फैल करके आप अपने मुठापे से परिशान हो रहे हैं दोस्तो मुठापा जब आता है तो कई प्रिकार की बिमारिया भी साथ ले करके आता है जैसे कि मुठापा जैसे जैसे बढ़ने लगता है आपके पेट में गैस और कप्ड की समस्या भी बढ़ने लगती है इसके साथी साथ आपको ब्लड प्रेसर की समस्या भी बढ़ने लगती है यानि कि आपकी जो बीपी है वो हमेशा हाई जाने लगती है इसके साथी साथ अगर आपका या मोटापा जादे दिनों तक रुख गया तो आपके सरीर में सुगर मील आपका साथ देना छोड़ देता है और सुगर लेवल भी आपका बढ़ने लगता है सुगरले बल बढ़ने के साथ ही साथ आपकी सरीर में मोटापा के ही वज़ा से आपकी कोलेस्टरॉल की मातरा बढ़ने लगती है और रिदय समधित भीमारिया में आपको पकड़ने लगती है यह केवल और केवल मोटापे के कारण होता है आप में देखा होगा कि अक्सर आपके आसपास ऐसे रोग रहते होंगे जो अत्यादिक मोटे रहते होंगे पेट बहुत जादे मातरा में निकलती होगी और जवानी में ही वो भगवान को प्यारे हो जाते है इसका कहीं ने कहीं कारण मोटापा ही होता है मोटापे के कारण आपके सरीर की वज़न बढ़ जाती है जिससे आपके बुटनों में अक्सर दर्द रहा करता है इन सभी समस्याओं को आज की वीडियो में बताई जाने में अवसधी बिलकुल ठीक करेगी और आपका मोणापा OVCity की समस्या से आपको निजाब मिल जाएगा और आप बिलकुल ठीक हो जाएगे इस अवसधी का नाम है मेदोहर बटी आज के वीडियो में आप जानेंगे कि मेदोहर बटी को कितनी मात्रा में खानी चाहिए और कौम-कौम से इसके साइड वेक हैं इससे पहले अगर चैनल पर आप नए है चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकान की एंटी दबा लेजे तदा वीडियो को लाइक करना न बोले तो आईए जानते हैं कि मेदोहर बटी की कितनी मात्रा आपको लेनी है आप तो वीडियो में जाने ही गए होगे कि या मेदोहर बटी किन-किन बीमारियों में काम करती है लेकिन आईए अब आप जान लेजे कि इसकी कितनी मात्रा आपको खानी है आपको बोजन करने के बाद सुबे और साम दोनो टाएं इसकी दो-दो गोलिया पाने के साथ लेना होता है इसके प्रयोग से आपको दिप्र लाप मिलना सुरू हो जाएगा और मोटापे के साथ साथ होने वाली विभिन प्रकाय की बिमारिया भी ठीक हो जाएगे तो दोस्तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट कर जरूर बताईएगा आईए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद बंद्यवाद